तो कुछ दिनों पहले एप्पल ने अपने सभी आईफोन्स के लिए iOS 17 लॉन्च कर दिया और अभी तो iOS version 17.1.1 चल रहा है, लेकिन iOS 17 के साथ कुछ नए और यूनिक फीचर भी लॉन्च हुए हैं जो कि आप में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगी। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं तो इस वीडियो को पूरा और लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं iOS 17 के कुछ नए और यूनिक फीचर आपको बताने वाला हूँ। तो ये मेरे पास iPhone 13 है जिसे मैंने अभी अभी iOS version 17.1.1 में अपडेट किया है। लगभग चार जी बी के आसपास का अपडेट था। आप में से ज्यादातर लोगों को ये अपडेट मिल भी चुका होगा। तो iOS 17 के अंदर जो फीचर मुझे अच्छे लगे उसमें से मैं सबसे पहले शुरुआत करता हूँ इसके वॉलपेपर सेटिंग से। वॉलपेपर सेटिंग के लिए आप यहाँ पे टैप एंड होल्ड करते हैं। इसके बाद अगर आप यहाँ पे नया वॉलपेपर लेआउट कस्टमाइज करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोटो सफल का। इस पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद एल्बम वाले ऑप्शन को मार्क करेंगे। इसके बाद इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से किसी भी एक फोटो एल्बम को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ये जो सफल फ्रीक्वेंसी है इस पे क्लिक करेंगे और इसको अनलॉक पे कर लेंगे। इसके बाद यूज एल्बम पे क्लिक कर देंगे, फिर सेट एज वॉलपेपर पेयर पे क्लिक करेंगे और ये आपका photo album as a wallpaper set हो गया। अब जितनी बार भी आप अपने डिवाइस को लॉक करके अनलॉक करेंगे उतनी बार यहाँ पे नया फोटो उसी एल्बम के अंदर से सेलेक्ट होके आ जाएगा। देख सकते हैं जितनी बार भी मैं पावर बटन को दबा रहा हूँ उतनी बार यहाँ पे देख सकते हैं फोटो चेंज होके आ रहा है। इस तरह से आप किसी भी एल्बम को एज ए वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। उसके लिए आप चाहे तो अपनी पसंदीदा फोटोज को सेलेक्ट करके उसके बाद यहाँ ऐड टू एल्बम करके एक नया एल्बम क्रिएट कर सकते हैं और उसी एल्बम को अपने फोन के लॉक स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अगला फीचर ऐड किया गया है सफारी ब्राउजर के अंदर। अपडेट के बाद पहली बार मैंने सफारी ब्राउजर को ओपन किया है। जो नई चीजें ऐड की गई है वो पहले ही यहाँ स्क्रीन पे लिखी हुई आ रही है। कंटिन्यू पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देख पाएंगे ये पूछ रहा है कि प्राइवेट ब्राउजिंग को आप लॉक करना चाहते हैं क्या, मतलब आपको अगर इकोग्निटो मोड ओपन करना है सफारी के अंदर तो उस पर आप लॉक सेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ से turn on lock private browsing पे आप क्लिक करेंगे तो अब अगर सफारी के अंदर आपको प्राइवेट ब्राउजिंग करनी होगी तो यहाँ पे आपको पासकोड की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा मान लीजिए आपने सफारी में कोई भी टैब ओपन किया है और आप इसके अंदर स्क्रीनशॉट लेते हैं, जैसे कि मैंने एक स्क्रीनशॉट ले लिया, उस पर मैं टैप करूंगा। इसके बाद मैं ये फुल पेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं पूरे पेज को एक्सेस कर सकता हूँ जो कि मैंने सफारी ब्राउजर के अंदर ओपन किया हुआ था। और पूरे पेज में जिस स्पेसिफिक पार्ट का मैं स्क्रीनशॉट लेना चाहूँ उसको यहाँ से क्रॉप करके और सेव कर सकता हूँ। iOS 17 के अंदर अगला जो फीचर ऐड किया गया है वो ऐड किया गया है इसके कैमरा एप्लीकेशन के अंदर। आईफोन में एक चीज आपने नोटिस किया होगा कि जब भी आप आईफोन के कैमरे से कोई भी वीडियोज रिकॉर्ड करते हैं तो रिकॉर्ड करते टाइम जब भी आप एक जगह से दूसरे जगह कैमरा को मूव करते हैं तो आपका व्हाइट बैलेंस चेंज होता रहता है। मतलब कि कहीं पे वीडियो में आपको कूल टोन देखने को मिलता है और कहीं पे आपको वार्म टोन देखने को मिलता है और ये सिचुएशन के हिसाब से बदलता रहता है। तो इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं उसके लिए भी iOS में एक नया फीचर ऐड किया गया है, उसके लिए चलेंगे हम सेटिंग के अंदर। इसके बाद जाएंगे कैमरा एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पे सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है रिकॉर्ड वीडियो का, इस पे क्लिक करेंगे और इसमें सबसे नीचे की तरफ जाएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन है लॉक व्हाइट बैलेंस का, इसको एनेबल कर देंगे। जिसके बाद आप कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो आपका व्हाइट बैलेंस अब चेंज नहीं होगा। एक बार आपका कैमरा जिस व्हाइट बैलेंस पे स्टार्ट होगा आपका व्हाइट बैलेंस उतना ही रहेगा हमेशा। इसके अलावा iOS 17 के अंदर देख सकते हैं कॉलिंग स्क्रीन भी चेंज हो गई है, कुछ इस तरीके से कॉलिंग स्क्रीन आती है और इसमें आप अलग अलग नंबर के हिसाब से फोटोज वगैरह भी सेट कर सकते हैं। अगर मैं इधर से भी कॉल लगाता हूं तो भी आप देख पाएंगे कि कुछ इस तरह से कॉलिंग स्क्रीन देखने को मिल रहा है। तो ये जो कॉन्टैक्ट पोस्टर वाला फीचर है ये काफी ज्यादा यूनिक लगा मुझे। आपके कॉन्टैक्ट में कोई सा भी नंबर सेव है और उस पर किसी भी तरह का पोस्टर फोटोज लगाना है तो उसके लिए सबसे ईजी स्टेप क्या है, उस नंबर पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट फोटो एंड पोस्टर, इस पे आप क्लिक करेंगे और इसके ऊपर आप चाहे तो सीधा फोटो लगा सकते हैं या आप चाहें तो इस तरह का कोई भी मेमोजी वगैरह लगा सकते हैं। इसके बाद जब भी आप उस इंसान को कॉल करेंगे या वो इंसान आपको कॉल करेगा तो जो भी यहाँ पे मेमोजी आपने सेट किया होगा या जो भी फोटोज आपने सेट किया होगा वो आपके कॉलिंग स्क्रीन पे दिखाएगा। इसके अलावा इन्होंने कॉल लॉग के अंदर भी एक बहुत काम का फीचर ऐड किया है और वो फीचर ये है कि आप अब इसके अंदर 2000 कॉल लॉग्स को देख सकते हैं, जो कि पहले 100 तक ही सीमित था। 100 के बाद जो भी कॉल लॉग्स थे वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाते थे, लेकिन अब इसकी संख्या बढ़ा के 2000 कर दी गई है, जो, जो कि काफी अच्छा है। इसके अलावा फोटोज ऐप के अंदर अगर आप किसी फोटो को जूम करते हैं तो यहाँ ऊपर की तरफ क्रॉप का ऑप्शन सीधा आपको देखने को मिल जाएगा, जिसपे आप क्लिक करके सीधा इमेज को जितना आपने जूम किया है उसी पोजीशन पे क्रॉप कर सकते हैं। और अगर इसको अलग अलग तरीके से क्रॉप करना है तो ये ऑटो के साइड में जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग अलग तरह के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, जैसे स्क्वायर, फ्री फॉर्म, वॉलपेपर, अलग अलग शेप में आप इसको क्रॉप कर पाएंगे। अगर आप सेटिंग में थ्री डी एंड हैप्टिक टच के अंदर जाते हो तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं जिनसे आप अपने फोन के हैप्टिक्स को और भी ज्यादा इंप्रूव कर सकते हो। इसके अलावा iOS 17 के अंदर आपको इंटरेक्टिव विजेट का फीचर दिया गया है, मतलब आप सीधा विजेट पे ही क्लिक करके और वहां से आप एक्शन ले सकते हो। और हालांकि मैंने अपने iPhone 13 को अभी अभी iOS 17.1.1 पे अपडेट किया है, तो अभी इसमें बहुत सारे ऐसे फीचर बाकी होंगे जिनको मैंने टेस्ट नहीं किया है। ये कुछ फीचर जो मुझे सबसे पहले दिखे वो मैंने सोचा कि आपको वीडियो के माध्यम से बता दूं, ताकि आप में से जिन लोगों को ये चीजें नहीं पता हो उनको हेल्प मिल सके। आशा करता हूं कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।